दुनिया में अजीब अजीब सी जगहें हैं जहां के बारे में लोगों को पता भी नहीं होता है। आज हम आपको एक ऐसी जगह के बारे में बताने जा रहे हैं जो जमीन के नीचे बसा है। ये फोटो tunisia के दजेबल शहर की है, जहां आज भी लोग अंडरग्राउंड मकानों में रह रहे हैं। जमीन के नीचे पुराने तरीकों से बने इन घरों पर न गर्मी का असर है और न ही सर्दी का। हालांकि पिछले कुछ दशकों में यहाँ की आबादी काफी कम हो गई। अब यहाँ कुछ फैमिलीज ही बची हैं। वो इस जगह से इतने अटैच हैं कि इसे छोड़कर जाना नहीं चाहते हैं। इस अंडरग्राउंड गांव को तिजमा के नाम से जाना जाता है। tunisia के प्रेसिडेंट हबीब बोर्गिबा ने मॉडर्नाइजेशन कैंपेन के तहत 1960 और 1970 में नया टाउन बसाया। तब यहाँ से कई फैमिलीज ने अंडरग्राउंड मकानों को छोड़ दिया। सूखे और भारी बारिश के चलते यहाँ मकान गिरने लगते हैं। ऐसे में कुछ लोगों ने आसपास की जमीन में ही नए मकान बना लिए हैं। वहीं पारंपरिक घरों को वो अस्तबल और वर्कशॉप के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पांच कमर घर में रहने वाली लतीफा बिन याहिया का कहना है, मेरे माँ बाप की मौत हो गई, सभी लड़कियों की शादियां हो गई और वो अपने घर चली गईं। अब मैं घर में सिर्फ अकेली बची हूँ। अगर मैंने भी घर छोड़ दिया तो ये घर तो खत्म हो जाएगा। यहाँ रहने वाली 36 साल की सलीहा मोहम्मदी ने कहा कि वो इस घर में अपने हस्बैंड और चार बच्चों के साथ रह रही हैं और उन्हें यहाँ रहने में कोई दिक्कत नहीं है। उन्हें अगर यहाँ दूसरा मकान भी मिलता है तो उसे अपने बच्चों को दे देंगी। सलीहा का कहना है कि ये वो जगह है जहाँ हमने अपनी जिंदगी गुजारी है। गांव में छोटी सी दुकान चलाने वाले हेदी अली कायल इस इलाके में बचे वो आखिरी शख्स हैं जिसे इस बात की जानकारी है कि ये मकान कैसे बने हैं और कैसे मेंटेन किए जाते हैं। उन्होंने यहाँ आखिरी मकान 1970 में बनाया था। वो अब भी इन मकानों को सुरक्षित रखने में लगे हुए हैं। त्रिजमा गांव में बने सभी मकान ज्वालामुखी के जैसे गड्ढे और गुफा में मौजूद हैं। इनके आसपास सुपर पाम और जैतून के पेड़ लगे हैं। इन सभी की कंस्ट्रक्शन एक जैसा है। अजीबोगरीब दिखने वाले ये मकान लीबिया के बॉर्डर से लगे इलाकों में मौजूद हैं। वहीं दजेबल एयर के बाकी हिस्सों में बने मकान और स्टोररूम पत्थरों को काटकर और जमीन के ऊपर बनाए गए हैं। यहाँ रह रहे लोगों के गुजारा जैतून की फार्मिंग और टूरिज्म से होता है। ये जगह तब पॉपुलर डेस्टिनेशन में तब्दील हो गई जब यहाँ के अंडरग्राउंड मकानों में होटल खुल गया। 1970 में स्टार वॉर्स ने यहाँ होटल सेट किया था। हालांकि tunisia में टूरिज्म अभी रिकवरी के दौर में है। 2011 में अरब क्रांति के बाद यहाँ टूरिज्म में काफी गिरावट आई थी। यहाँ रहने वाली सलीहा का कहना है कि अरब क्रांति से पहले यहाँ टूरिज्म था, लेकिन उसके बाद से गिनती के लोग ही आते हैं। छुट्टियों के दिन कुछ tunisia के लोग ही यहाँ आते हैं और उन्हें कुछ टिप देकर जाते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करें। ऐसी और अधिक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।